स्वागत है साथियों आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट्स करना नहीं भूले। मैं भाई सूर्य भाई। आज हम आपको आईटीआई में इलेक्ट्रिशियन ट्रेड के प्रेक्टिकल के बारे में बताना चाहते हैं। आज उसमें चालीस दस दस वाट के चालीस बल्बों की सोल्डरिंग करनी है और प्रत्येक बल्ब से बल्ब की दूरी एक फुट करीबन रखनी है। तो हम आगे देखते हैं, बल्बों का पैकेट है, उसमें दस बल्ब आते हैं। चालीस बल्बों मतलब चार सौ वोल्ट होगा, तो हमें चार सौ वोल्ट बल्बों की सीरीज क्रम में जोड़ते हुए हमें ये हमें वायरिंग करनी है। ये तार ऐसे कटनी होगा भैया, इसको आसानी से, इसको तो कटर से ही काटना होगा। तो ये कॉम्बिनेशन प्लायर है, कॉम्बिनेशन प्लायर से काटा और इसको सीलने के बाद में इसकी बल्ब के दोनों सिरों से हमें सोल्डरिंग करनी है, दोनों और लाल ही जोड़ने हैं। तो हमें ये देखना है आगे कि हम दोनों तार जोड़ते हैं, उसमें ये हमारा वायर बल्ब के सिरों से शॉर्ट होने नहीं देना है, ताकि ये पता चल सके कि हमें हमारे परिणाम अच्छे आ सके। इसलिए हमें अच्छा इसका ध्यान रखना है, खींचना है वायर, तुरंत नहीं खींचना है, सूखने के बाद में, ताकि हमें पता चले कि हमारी वायरिंग मजबूत हुई है तो तार टूटेगा नहीं, नहीं तो वो निकल जाएगा। और इसलिए बल्ब भी फ्यूज होना नहीं सही, बल्ब सही है, उसके अंदर का जो वायर आता है बल्ब के अंदर का वो जुड़ा हुआ होना चाहिए। सोल्डरिंग आयरन है जो गंदा होने पर हमें रेती से साफ कर देना है और इसे ये नीचे पड़ा उसे कहते हैं फ्लक्स। और फ्लक्स में बल्ब वायर के चिन्हों को करके लगाते हैं तो सोल्डर वो होता है, वो आसानी से चिपक जाता है। सोल्डरिंग करते हुए प्रेम सिंह जी हमारे आईटीआई स्टूडेंट, होनहार स्टूडेंट, जो सोल्डरिंग करने में माहिर प्रत्येक विद्यार्थी ने की है वैसे चालीस चालीस बल्बों की, लेकिन हम आपको प्रेम सिंह जी की वीडियो ही उपलब्ध करवा रहे हैं। धन्यवाद साथियों, आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर कोई भी सवाल पूछना है इलेक्ट्रिशियन से संबंधित, विद्युतकार से संबंधित कोई भी आपको सवाल पूछना है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें, हम उसका ज़रूर निस्तारण करवाएंगे। और हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करना नहीं भूलें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको आगामी वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर मिलती रहे। अब आपको ये इलेक्ट्रिशियन ट्रेड का और भी नज़ारा बताएंगे, जो इस चैनल के डिस्क्रिप्शन में हमारे आईटीआई इलेक्ट्रिशियन ट्रेड के वर्कशॉप का पूरा आपको परिदृश्य आपको देखने को मिलेंगे। डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक को क्लिक कीजिए, वहाँ पर आपको हमारे इलेक्ट्रिशियन कक्ष के बारे में ज़रूर पूरी जानकारी मिलेगी।
कौन यहाँ खड़ा?
काफ़ी वायरिंग हो रही है, तो साथियों, हम ये देख रहे हैं सोल्डरिंग चल रही है प्रक्रिया। काफ़ी कठिन जटिल प्रक्रिया होती है, लेकिन हम सीखने में अगर जाए तो ये प्रक्रिया कोई कठिन नहीं है। अगर एक स्टूडेंट के मानने पर देखें तो हम समय समय पर प्रैक्टिकल करते रहे तो हम सोल्डरिंग करना रहती है, घिसाव करना है, ट्रांसफार्मर के अन्य मशीनों के भागों के बारे में जानना, मोटर की वाइंडिंग है, ट्यूबलाइट का जोड़ है और विद्युत वायरिंग का जोड़ है। हम विद्युत वायरिंग करना, लाइट फिटिंग करना जैसे कामों को आसानी से सीख सकते हैं। और प्रेम सिंह जी आपको ये सोल्डरिंग करना बता रहे हैं और आगामी हम वीडियो को हर प्रैक्टिकल आपको उपलब्ध करवाएंगे। अब आप स्क्रीन छोटी हुई है, समझ आते हैं, हमने ये मोबाइल तिरछा नहीं रखकर सीधा रख लिया, इसलिए आपको ये छोटा उपलब्ध हो रहा है, लेकिन इसमें भी दिख जाएगा, इसमें कोई परेशानी बात है नहीं। और सोल्डरिंग बहुत ही चल रही है आसानी से। और सोल्डरिंग का ध्यान रखना है हमें महत्वपूर्ण। सोल्डरिंग का जो वायर है उस पर ये सोल्डर आयरन जो अगला बिट है वो चिपकने नहीं देना, नहीं तो वो वायर जल जाएगा। और जो ये सोल्डरिंग आयरन का बिट है वो किसी के हाथ पर भी चिपकने नहीं देना है, नहीं तो हमारा हाथ जल सकता है और नुकसान हो सकता है। सोल्डरिंग बिट कपड़ों पर भी ये कली हम बोलते हैं मारवाड़ी में, वो कली नहीं करने देना है, नहीं तो उससे कपड़े जल सकते हैं, हमारे चमड़ी के अंदर तक घुस सकता है। दीवाना योगेश और प्रेम सिंह, मेघ सिंह और अन्य विद्यार्थी भी यहाँ और दूसरी जगह मेज पर अपना प्रैक्टिकल करते हुए। होती सिंह जो खास करके बहुत जाना माना स्टूडेंट, ये श्रवण कुमार सीखते हुए, प्रेम स्वरूप सिंह। और ये बहुत ही अच्छी टेक्निक है। मेज के बीच में जो लकड़ी लगाई हुई उसके इसमें हॉल है। ये गजेंद्र कुमार मोबाइल देखता हुआ इसने अपना कार्य पूर्ण कर लिया है। और ये है हमें वाट मीटर, जिससे बिजली की खपत हमें वाट मीटर के द्वारा अपनी धारा को मापा जा सकता है। और ये भी वाट मीटर है, ये थोड़ा बड़ा है, इसके पीछे इसका सर्किट डायग्राम बना हुआ है। नहीं, दोनों ही सेम ही है, पंद्रह सौ पंद्रह सौ वाट के हैं, कोई बड़ा छोटा नहीं। इसका भी प्रैक्टिकल ये है कटिंग प्लायर, और ये ये हम कॉम्बिनेशन प्लायर, नहीं नहीं ये सक्कू है, चक्कू है। और ये है पेचकस। ये सोल्डरिंग आयरन है, जिसे स्टूडेंट विद्यार्थी जो सोल्डरिंग करता हुआ हमें नजर आ रहा है। काफ़ी अच्छा दृश्य है यहाँ पर। हम ये देख रहे हैं कि विद्यार्थी ITI shiv का ये प्रैक्टिकल है, तो काफ़ी सीखे हुए ये सीरीज बोर्ड पर वायरिंग की हुई है और उस पर से दो सोल्डरिंग आयरन लगाए हुए हैं।
दातार सिंह, प्रेम कुमार वापस देवाराम प्रेम सिंह के पास आ रहे हैं और इनकी कार्यप्रणाली बहुत ही सावधानी पूर्वक हो रही है और नंबर वन प्रैक्टिकल इनका माना जा रहा है। बहुत ही अच्छा परिदृश्य यहाँ पर देखने को मिलता है प्रैक्टिकल का। और साथियों, हम आपको आगे भी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिकल के बारे में जानकारी देंगे, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।